Hello everyone, this is Puneet, your English teacher और मैं आप सब का सागत करता हूँ आपके अपने इस YouTube चैनल पे तो आज मैं फिर से आपकी vocabulary को improve करने के लिए लाए हूँ कुछ शांदार English के words अगर आप किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हैं या आप अपनी English को improve करना चाहते हैं तो आप अच्छे से जानते हैं जो English की vocabulary means English के शब्द कोज जो है वो आपके लिए कितले important है अगर आपकी English की vocabulary strong है तो आप easily competitive exam में आने वाले English के जो questions हैं उनके answers दे सकते हैं साथ में अपने English को भी अच्छे से improve कर सकते हैं तो अब आपको अपनी vocabulary को improve करने के लिए किसी रटे की आफशकता नहीं है क्योंकि जिस method का आज हम use करने वाले हैं उस method से आप चाहें तो daily के thousand words भी English के याद कर सकते हैं और अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो आप हमारी previous video भी देख लेजिए ताकि जिस memory hinting method की मैं बात करने जा रहा हूँ उसे आप अच्छे से समझ सके तो ज़्यादा समय ना लेते हुए class को शुरू करते हैं तो first word है जो हम ले रहे हैं the first word is catapult c-a-t-a-p-u-l-t catapult और इसकी हिंदी होती है गुलेल अब इसे याद करने के लिए इसका memory hint लेंगे catapult, catapult का हमने memory बना दिया cat और pult का बना दिया पलट गई cat, पलट गई और इसकी हिंदी है गुलेल अब हम दोनों की एक story create करेंगे क्योंकि हम जानते हैं कि story जो होती है वो हमें लंबे समय तक याद रहती है तो catapult प्लस में गुलेल की अब एक funny से story create करनी है हमें कि जब भी हम गुलेल से cat को hit करते हैं तो वो पलट जाती है या cat कप पलटती है जब हम उसे गुलेल से मारते हैं या hit करते हैं तो I think so story से आपको word समझ में आया होगा और इसकी हिंदी भी आप लंबे समय तक याद कर पाएंगे अब next word पर चलते हैं next word है हमारा catacomb c-a-t-a-c-o-m-b catacomb और इसकी हिंदी होती है कबरो का तैखाना underground symmetry को catacomb बोलते हैं अब इसे याद करने के लिए hint को देखते हैं कि hint कैसे बनाएंगे catacomb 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 अब एक story को create करते हैं cat plus com तो इसका hint हो गया और कबरो का तैखाना इसकी हिंदी है तो अब एक story को create करेंगे कि जो हमारी cat है वो कबरो के तैखाने में कंगी करती है या जितने भी इसंसार में cat है वो कबरो के तैखाने में कंगी करती है means com करती है तो अब next word पर चलते हैं हमारा next word है trifle T-R-I-F-L-E trifle trifle के हिंदी होती है बेवजा समय बरबात करना निरर तक समय बरबात करना अब इसका हिंटिंग देखते है trifle आप word को बार-बार बोल कर देखे शायसे आप और भी अच्छा memory हिंट क्रियेट कर पाएं trifle trifle try का हमने बना दिया try और trifle साथ में rifle की sound आ रही थी तो try plus rifle इसका हिंट हो गया अब हिंदी के साथ हम एक स्टोरी को क्रियेट करेंगे इसकी हिंदी है निरर्थक समय बरबात करना जब भी मैं rifle की try करता हूँ तो मैं अपना समय निरर्थक व्यर्थ करता हूँ कोई कि मुझे rifle तो चला नहीं आती नहीं तो या जो भी व्यक्ति राइफल की try करता है वो अपना समय निरर्थक व्यर्थ करता है तो ट्राइफल की इंदी होती है निरर्थक बेवज़ा अपने समय बरबात करना अब next word है हमारा parasol P-A-R-A-S-O-L parasol आप screen पर देख सकते हैं parasol इसकी इंदी होती है च्छाता च्छोटा च्छाता जो होता है धूप के लिए यूज़ करते है धूप से बचने के लिए हम उसे parasol बोलते हैं तब इसका हम हिंटिंग देखेंगे para का हमने बना दिया पहरा जो पहरा देते हैं और soul का हमने बना दिया soul आत्मा तो आत्मा जो है वो च्छोटा च्छाता लेकर पहरा दे रही है para soul जितने भी आत्माएं हैं वो च्छोटा च्छाता लेकर पहरा दे रही है हमारा next word एप enthral enthral e-n-t-h-r-a-l enthral इसकी हिंदी होती है मंत्र मुग्द करना किसी को मौहिद कर देना आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं इसकी इन्दी मंत्र मुग्द करना अब इसका memory and create करेंगे enthral enthral का हमने बना दिया enthral का बना दिया thal unka thal या unka thal आप दोनों में से किसी को भी use कर सकते हैं तो एक unka thal आपके सामने है और जब भी आप unka thal को देखते हैं तो वो unka thal आपको मंत्र मुग्द कर देता है वो unka thal आपको मोहिद कर देता है ठीक है तो या किसी unka thal को देखते हैं तो वो भी मुझे मंत्र मुग्द कर देता है enthral की इंदी होती है मंत्र मुग्द करना आइए next word पर चलते हैं हमारा next word है treacherous treacherous t-r-e-a-c-h-e-r-o-u-s treacherous treacherous की हिंदी होती है विश्वास घाती treacherous विश्वास घाती दोके बाजव्यक्ती को हम treacherous बोलते हैं अब इसका hinting देखेंगे treacherous ट्रेचर का हमने बना दिया टीचर और लास्ट में रस की साउंड आ रही थी प्लस टीचर प्लस रस यह हमारा memory हिंट हो गया अब हम एक हिंदी को जो इसकी हिंदी है और साथ में जो memory हिंट है उसकी एक story create करेंगे your story should be funny आपकी story जितनी funny होगी आपको words उतने ही लंबे समय तक याद रहेंगे तो treacherous प्लस विश्वास घाती ओके अब हिंदी के साथ हम हिंटिंग के साथ एक story को create करते हैं कि जितने भी teacher हैं वो रस पीने विश्वास घाती नाम के एक व्यक्ति की शोप पर जाते हैं या teacher को रस पीता नहीं देख सकते जितने भी विश्वास घाती लोग हैं वो teachers को रस पीता नहीं देख सकते तो आप story अपने according भी create कर सकते हो अब next word देते हैं हमारा next word है Bikring B-I-C-K-E-R-I-N-G Bikring इसकी हिंदी होती है कहा सुनी या जगडा अब इसके hinting पर जाते हैं Bikring Bikring बोलने से ही Memorine Creator है Bik रही है Ring तो जहां पर भी ring बिक रही है वहां पर कहा सुनी या जगडा हो रहा है जहां कहीं भी ring बिक रही है वहां पर कहा सुनी या जगडा हो रहा है अब हम next word पर चलते हैं हमारा next word है John T J-A-U-N-T-Y John T, John T कहीं का name भी होता है तो John T, Memorine T निकल गय बीश्या, simple सी बात है अब हिंदी की बात कर लेते हैं जिंदा दिल इसकी हिंदी होती है या जिंदा दिल व्यक्ति को हम ज़ॉंटी बोल सकते है तो अब story create करेंगे memory hint प्लस हिंदी की तो इसका memory hint जो हिंटिंग हमने ही याद करने के लिए लिए वह है जॉंटी नाम का कोई व्यक्ति तो जोंटी नाम का जो व्यक्ति है वो जिन्दा दिल है बड़ा ही खुश मिसाज जिन्दा दिल व्यक्ति है तो जोंटी की हिंदी होती है जिन्दा दिल व्यक्ति अब नेक्स्ट है हमारा वर्ड बैश B-A-S-H BASH BASH की हिंदी होती है भिढ़ना या जोर से मारना किसी को अब इसका हिंटिंग देखेंगे इसका हिंटिंग है भैस जो भैस जो डैरी के अंदर दिखने को बिलती है भैस तो आपने एक भैस खरी दी है और वो भिढ़ जाती है कहीं के साथ और जिसके साथ भी बिढ़ती है उसे जोर से मारती है तो आपने हिंदी प्लस इसके जो हिंट था उसकी एक फ़नी सी स्टोरी क्रियेट कर लिए हमारा नेक्स वर्ड है के ओस जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते है C-H-A-O-S के ओस इसकी हिंदी होती है आ विवस्थता या गडबड़ी अब इसका हिंटिंग देखेंगे chaos के का हमने बना दिया key की मिंज चावी और ओस का हमने बना दिया जो सरदियों में ओस पड़ती है की प्लस ओस तो आपकी की चाए कोई गाड़ी की है या बाई की की है उस पर जब भी ओस आती है तो उस दिन कोई ना कोई गड़बड़ी होती है तो की पर जब भी ओस आईगी उस दिन क्या होगी गड़बड़ी तो I hope so आपको इस hinting के साथ ये words समझ में आये होंगे तो अब आपके लिए एक quick revision session with music जिससे आपको ये words और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगे अभी आपके सामने ये words आएंगे साथ में हिंदी प्लस में memory हिंट रहेगा बस आपको इसकी story के बारे में सोचना है ताकि आपको पता चल सके कि आप इस method से इन words को कितने अच्छे तरीके से याद कर पाए हैं तो please enjoy this quick revision music session अच्छे बारे में से अच्छे जाएंगे झाल सके आपको 1 झाल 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 I think so is quick reason music session के अंदर आपको words और भी अच्छे तरीके से याद हो गए होंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे like और share करना मत भूलेगा और साथ में हमारे चैनल को subscribe कर दीजिये ताकि आने वाली सारी notifications आपको समय पर मिलती रहें तो मिलते हैं आपसे next वीडियो में till then have a nice time